हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब? स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Exam अनुभव पर। आज हम बात करेंगे बेसिकली यहाँ पे उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग की तरफ से जो लेखपाल की भर्ती जो चल रही थी आठ हज़ार पचासी पदों पे, कब आएगा परिणाम? क्योंकि फ्रेंड्स यहाँ पे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन चल रहा था और ये तीस नवंबर तक प्रचलित है। हाँ फ्रेंड्स, यहाँ तीस नवंबर तक डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के बाद कब परिणाम आएगा, क्या इसमें प्रोसेस चल रहा है, तो मैं आपको डिटेल से बताऊंगा इसकी जो जानकारी। और यहाँ पे जो कनिष्ठ सहायक यानी कि junior assistant जो पीटी 2022 के आधार पे ये भर्ती निकाली गई थी अड़तीस सौ के लगभग पद, क्योंकि पहले तो यहाँ पे पंद्रह सौ से बारह सौ पद निकाले गए थे, अब यहाँ पे दो हज़ार पद बाद में बढ़ाए गए, तो लगभग हो जाते हैं अड़तीस पद। अब यहाँ पे अड़तीस सौ पद निकालने के बाद क्योंकि यहाँ पे थोड़ा सा कुछ पेज फंस गया है, और वो पेज क्या है मैं आपको डिटेल से बताऊंगा, जिसके चलते ये भर्ती हाईकोर्ट में चली गई है। क्या है पूरा मामला मैं आपको बताता हूं, तो वीडियो को अंत तक देखें, वीडियो को लाइक करके साझा कर दें, चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। फ्रेंड्स यहाँ पे पहले हम बात करेंगे कनिष्ठ सहायक भर्ती, जिसमें अड़तीस सौ इकतीस पदों के विज्ञापन को चुनौती दे दी है। यहाँ पे छब्बीस विभागों में कनिष्ठ लिपिक और कनिष्ठ सहायक, जिसे junior assistant भी कहते हैं, अड़तीस सौ इकतीस पदों पर चयन के विज्ञापन को हाई कोर्ट में चुनौती दे दी गई है। इलाहाबाद हाई कोर्ट की लखनऊ खंडपीठ में भर्ती में ओबीसी, एससी व एसटी वर्ग को नियमानुसार आरक्षण न देने के आरोप वाली याचिका पर उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग से दो हफ्ते में जवाब मांगा है। हाँ फ्रेंड्स, यहाँ पे जो लखनऊ खंडपीठ है इलाहाबाद हाई कोर्ट की, उसमें जो एक महिला है जिनका नाम गरिमा मौर्य, यहाँ पे देख सकते हैं न्यायमूर्ति जो है मनीष माथुर की एकल पीठ ने आदेश अभ्यर्थी जो है गरिमा मौर्य की याचिका पर दिया। अब इनका क्या कहना है, चार अगस्त दो हज़ार तेईस को आयोग ने अड़तीस सौ इकतीस पदों पर चयन का विज्ञापन जारी किया था। इस भर्ती परीक्षा में उन्नीस सौ चौरानवे के S C S T act OBC के लिए क्रमशः, जो कि उन्नीस सौ चौरानवे बनाया गया था रिजर्वेशन के लिए, जिसमें एस सी एस टी के लिए इक्कीस परसेंट, ओबीसी के लिए सत्ताईस परसेंट का प्रावधान किया गया था। मगर यहाँ पर फ्रेंड्स ऐसा नहीं किया गया। याची ने आरक्षण के प्रावधानों का पालन करने के निर्देश देने का आग्रह किया है। फ्रेंड्स मैंने यहाँ पे आप लोगों के लिए थोड़ा सा नोटिफिकेशन भी दिखाया है। जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ पे उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग की तरफ से ये कनिष्ठ सहायक कनिष्ठ लिपिक के ही ये जो विज्ञापन निकाला गया था चार अगस्त को। यहाँ पे पहले मैं आपको एक चीज और बताना चाहूंगा कि अड़तीस सौ इकतीस पद का तो ये पहले विज्ञापन निकाला गया था, मगर उसके बाद यहाँ पे सोलह सौ प्लस भर्तियां और जोड़ी गई, ठीक है, तो टोटल यहाँ पे पचपन सौ पद हो जाते हैं। तो ये जो विज्ञापन था लास्ट का फाइनल विज्ञापन ये पचपन सौ पदों का है। तो इसी में ही हाई कोर्ट में जो प्रगति मौर्य जी हैं वो अपील की है। क्या है यहाँ पे देख सकता हूं मैं, आप दिखाता हूं मैं आपको कि जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पे ये है राज्यवार सॉरी विभागवार वैकेंसियां, और मैं थोड़ा सा सैंपल आपको समझाने की कोशिश करता हूँ। यहाँ पे देख सकते हैं ग्यारह सौ पचास पद हैं कुल पद। अब यहाँ पे अनारक्षित पद तो फिफ्टी परसेंट हो गया छह सौ पंद्रह लगभग, मगर यहाँ पे सत्ताईस परसेंट दो सौ चालीस नहीं होता है, ठीक है। यदि सत्ताईस परसेंट का मल्टीपल यानी कि इसका परसेंटेज निकालेंगे ग्यारह सौ पचास का, तो आप खुद निकाल के देखिए कितना होता है।
निकाल के देखेंगे तो लगभग लगभग यहाँ पे 300 प्लस भर्तियाँ होनी चाहिए ओबीसी की, आप खुद देख सकते हैं। तो यहाँ पे ये कम भर्तियाँ हो गई। इसके बाद यहाँ पे जो एससी और एसटी के लिए 206 प्लस 6 मिला के कितने होते हैं, छह, दो सौ बारह हो जाते हैं इनको मिला के पद। मगर यहाँ पे 212 पद ना होके होना चाहिए 240 प्लस, तो इसमें भी कम है। तो ये जो भर्तियाँ कम है इन्हीं का ही हवाला देते हुए विज्ञापन में संशोधन करने की मांग की है जो प्रगति मौर्य, क्या नाम है उनका, थोड़ा सा अभी मैं क्लियर कर लूंगा। जो भी है, किसी महिला ने इस पे आपत्ति डाली है और हाई कोर्ट में लखनऊ खंडपीठ में इसका डिस्कशन चल रहा है और जो कि माथुर जी की अध्यक्षता में है। जैसे यहाँ पे देख सकते हैं दस सौ चौंतीस पद है, ठीक है। दस सौ चौंतीस पद का आप खुद सत्ताईस परसेंट निकालिए, सत्ताईस परसेंट जब निकालेंगे तो यहाँ पे दस सौ चौंतीस पद टोटल है और इसका जब निकालेंगे तो ओबीसी के यहाँ पे देखिए 125 पद निकाले गए हैं, जो कि गलत है। यहाँ पे होना चाहिए दो सौ उन्यासी पद होना चाहिए। आप खुद निकाल के देखिए, एक हजार चौंतीस का यहाँ पे सत्ताईस परसेंट जब निकालेंगे तो कितना हो जाता है दो सौ उन्यासी पद। तो इसी हिसाब से सभी विभाग में ओबीसी का कहना है इनका कि वैकेंसियां सही से आरक्षण का वितरण यानी कि जो पदों का वितरण सही से नहीं किया गया है, तो इसके चलते ये भर्ती हाईकोर्ट गई है। ये तो मैं सैंपल दिखा रहा हूँ, सभी उसमें देखेंगे क्योंकि यहाँ पे वैकेंसी अभी बाद में बढ़ाई है, पचपन सौ पद हो गए हैं, ठीक है। आ, तो इसमें अभी सोलह सौ प्लस भर्तियां इंक्रीज की गई हैं, तो उसके सापेक्ष यहाँ पे और भी अंतर आपको देखने को मिलेगा। इसलिए यहाँ पे जो आरक्षण का बात उठाया गया है हाई कोर्ट के समझ लखनऊ खंडपीठ में, तो जो माथुर जी हैं यहाँ पे देख सकते हैं, मैं विज्ञापन यहाँ पे देख सकते हैं जो गरिमा मौर्य ने ये उठाया है मुद्दा, ये S C S T O B C के लिए जो नियमावार जो आरक्षण ना देने का आरोप लगाया, तो इसके चलते ये भर्ती थोड़ा सा हाईकोर्ट का रुख ली है। तो क्या है डिसीजन आता है या इसमें सुधार करता है आयोग, जो वैकेंसियां हैं उनको फिर से संशोधित करके जो आरक्षण इधर उधर जो भी बैलेंस करता है, पदों का वितरण सही से करना चाहिए, किसी भी वर्ग का हो। यदि अनरिजर्व कैटेगरी में कम होते हैं तो उनका भी हक बनता है, एस सी एस टी का कम होता है तो उनका भी हक बनता है, क्योंकि जो देखिए किसी का हक नहीं मरना चाहिए। ई डब्ल्यू एस के साथ ये चीज़ होती है तो उनको भी आ, उनका भी ध्यान रखना चाहिए, क्योंकि वैकेंसियाँ हो, आप एलिजिबल हैं, आप योग्य हैं तो आपको मिलेगी, मगर जो आरक्षण का तरीका है वो नहीं गड़बड़ होना चाहिए, किसी भी वर्ग के साथ हो, ठीक है। तो ये जानकारी थी, इसके लिए आपको हमारे चैनल से जुड़ना होगा और भी जानकारी के लिए। तो कोई भी अपडेट आती है इस विज्ञापन से लेके, इस भर्ती से लेके, तो आपको हमारे चैनल पे बताया जाएगा।
अगली न्यूज है फ्रेंड्स, यहाँ पे देख सकते हैं आठ हजार पचासी पद हैं लेखपाल के, तो इसका कब है अंतिम परिणाम जारी करेगा आयोग। तो प्रतिदिन यहाँ पे सात सौ अभ्यर्थियों का दस्तावेज सत्यापन भी किया जा रहा है, क्योंकि यहाँ पे पहले तो तीन सौ अभ्यर्थियों का ही जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होना था, मगर इसे बढ़ा के सात सौ कर दिया गया है। यूपी ट्रिपल एस सी के तहत जो अभियान चलाकर ये परिणाम जारी करने की तैयारी चल रही है, क्या है पूरी जानकारी मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पे लखनऊ प्रसंस्करण है अमर उजाला का, तो यहाँ पे जो जानकारी आई है प्रदेश को, सॉरी उत्तर प्रदेश को जनवरी तक आठ हजार पचासी लेखपाल मिल जाएंगे, ऐसा कहना है यूपी ट्रिपल एस सी आयोग का। उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन चयन आयोग ने मुख्य परीक्षा के बाद अभियान चलाकर सत्ताईस हजार चार सौ तैंतीस अभ्यर्थियों के दस्तावेज सत्यापन की प्रक्रिया पूरी कर रहा है, क्योंकि फ्रेंड्स यहाँ पे आयोग के अनुसार इस समय पहली प्राथमिकता परिणाम जारी करना है। गौरतलब है कि राजस्व विभाग के जो आठ हजार पचासी पदों पर चयन प्रक्रिया चल रही थी, दो हज़ार बाईस से यह प्रक्रिया शुरू है, जिसमें इकतीस जुलाई दो हज़ार बाईस को आयोजित की गई थी परीक्षा लिखित, और इसके बाद यहाँ पे परिणाम दो मई को जारी किया गया था। इसके बाद यहाँ पे सत्ताईस हजार चार सौ पचपन अभ्यर्थियों को परिणाम जारी किया गया था। इसमें डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होना था, मगर यहाँ पे बाईस अभ्यर्थियों को डिबार घोषित किया गया था। सत्ताईस हजार चार सौ तैंतीस अभ्यर्थियों का दस्तावेज सत्यापन उन्नीस सितंबर से शुरू किया गया और ये जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन चल रहा है तीस नवंबर तक चल रहा है, क्योंकि फ्रेंड्स इसे पूरा करने के बाद इसकी अनौपचारिकताएं पूरी की जाएंगी। और इसका कहना है, आयोग का कहना है कि परिणाम लगभग लगभग जनवरी के मध्य तक देने की संभावना, क्योंकि यहाँ पे तीस नवंबर तक यहाँ पे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन चलेगा। एक माह के लिए जो गैप है एक माह का, उसमें यहाँ पे जो भी आपका डाटा तैयार किया जाएगा और जो वैकेंसी के अनुसार आपके जो मार्क्स हैं उसके अनुसार परिणाम जारी किया जाएगा। तो इसलिए कहा जा रहा है कि जनवरी के मध्य तक ये परिणाम जारी करने की बात चल रही है आयोग के द्वारा। ये है पूरी जानकारी। और यहाँ पे पीटी के लिए भी थोड़ी सी शॉर्ट न्यूज़ है। पीटी का परिणाम जारी करने के लिए यहाँ पे आयोग ने कहा है कि इसका भी परिणाम जल्द जारी किया जाएगा। क्या है पूरी जानकारी? इसका आयोजन अट्ठाईस उनतीस अक्टूबर को हुआ था। इसमें करीब चौदह लाख अभ्यर्थी सम्मिलित हुए थे। छह नंबर को प्रोविजनल आंसर की भी जारी की गई थी। यहाँ पे जो आपत्ति मांगी गई थी पंद्रह नवंबर तक आपत्ति ली गई थी, क्योंकि जो कि कल की डेट लास्ट थी, खत्म हो गई है। यूपी ट्रिपल एस सी के जो सचिव हैं अवनीश सक्सेना ने कहा है कि आपत्तियों का निस्तारण कर इस महीने के अंत तक या जनवरी के पहले सप्ताह तक परिणाम जारी कर दिया जाएगा। तो ये है पूरी जानकारी, क्योंकि फ्रेंड्स यहाँ पे अभी मुख्य सेविका का परिणाम है और जैसा कि वीडियो का परिणाम है, इसके संबंध में आपको नेक्स्ट वीडियो मिलेगा और उसकी भी जानकारी, क्योंकि एक वीडियो में सभी नौकरियों के बारे में बता के वीडियो लंबा हो जाता है, तो लेंदी ना वीडियो बने, इसलिए शॉर्ट न्यूज़ देने के लिए छोटे-छोटे वीडियो देता हूँ। वीडियो पाने के लिए आपको हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना होगा, बेल आइकन को अवश्य प्रेस कर दें जिससे आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। Thanks for watching. जय हिंद।